स्वागत है दोस्तों आपका अपने यूटूग चैनल सूरत बोई क्रिस्ला में दोस्तों रेलवे से जुड़ी किसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप सूरत बोई किसा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सो फाली फ्रेंड रेलवे की यहां नई सर्वीस चाल्य हो गई है जिसका इंदिजार हमारे रेल्वेयातिय को बहुत समय से था खासका रोनी आत्रिव को था जिनका घर स्टेशन से बहुत दूर है लाइक रेल्वे रिजर्वेशन काउंटर से बहुत दूर है उनके लिए दोस्तों रेल्वे की तरब से एक नई पहले एक नई फैसलेटी स्टार्ट करने जारी है तो फ्रेंड बहुत पहले एक बार नोटिफिकेशन आ गया था कि रेल्वे जब बहुत जल्ब पोस्ट ओपिस पे टिकट बुकिंग की फैसलेटी चालू करेगी तो यहां पर फ्रेंड उत्तर प्रदेश के 9147 जितने भी पोस्ट ओपिस हैं सभी पोस्ट ओपिस में दोस्तो रेल्वे यह फैसलेटी चालू करने जारी है टिकट बुकिंग की जिहां दोस्तो जैसे आप स्टेशन पे जो रिजर्वेशन काउंटर रहता है जैसे आप वहाँ पे टिकट पाते हैं कि त्रमें दोस्तो वही प्राइस में टिकट आप नजदी की पोस्ट ओपिस में पा सकते हैं उत्तर प्रदेश के दोस्तो किसी भी गाव में आप रहते हैं आपके बगल में जो भी रिजरवेशन काउंटर पर मिलती है जो इसकी भी बुकिंग होने वाली है और आप से दोस्तों उतनी ही प्राइस वसूली जाएगी जितने उसके उपर प्रिंट रहेगा जिए एक नई फैशलिटी उतर-प्रदेश के तरफ से चालू की जारी है लाइक ए रेलवे की तरफ से फैसलिफ दी जारी है लेकिन फिलाल में उत्तर प्रदेश की 91740 पोष्ट उपीस लेट किये गे हैं रेलवे का यह कहना कि इससे ग्रामि लोगोंको काफी फायदा है या फिर ऐसे लोगों को ज्यादा फायदा है जिनका घर स स्टेशन से बहुत दूर है आपने देखा होगा दोस्तों उत्तर प्रदेश में ऐसे बहुत से गाउं है जिनका स्टेशन वहां से 40-40-50-50 किलोमीटर दूर रहता है उनको टिकट निकालने के लिए दोस्तों या तो ओनलाइन टिकट निकाले एजन को ज्यादा पैसा दे कि क् काउंटर टिकट उनके घर से बहुत दूर रहता है तो एक नई फैसलेश दोस्तों रेलवे यहां पर चालू करें उनको एक नई स्विद्ध है आप मिलेगी हो नजदी की पोस्ट ओपीस पर जाकर कंफर्म टिकट निकलवा सकते हैं दोस्तों कोई भी गाउं हो गया चाहे क उंक्तरप्रदेस में श्टार्ट की जा रही है तो इस आफ दोस्तों भी अप्डेट आरहे हैं सभी पोस्ट ओपीस ञेभी चाहे होंग स्व hail अशुत्क उप आरफ यह स्टेशन जाने की जरुत नहीं पड़ेगी ऐजिनको ज्यादा पैसा देखे को टिकट में नही prise आना पड़ेगा नजदी की post office में जाके ओं टाइम पे अक्वहता हूं पे नॉर्मल तरीके से book होता थी तो tam वह करवा सकते हैं और उसका फायदा उठा सकते हैं लग से कोई भी चार्जेस नहीं पर करने है और यह सबी दोस्तों पॉस्ट में उपपीस नहीं जो इंडियन पॉस्ट में आता है भाताइव जाओं-वाले लोग आते हैं ततकाल टिकत निकालने के लिए नॉर्मल टिकत निकाले के लिए ऐसे क्या होगा कि अलग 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 लोग बढ़ जाएंगे अलग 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 डिविजिन में जैसे 50 km ग्रेंज में एक स्टेशन आता है तो 50 km आले जितने वेखती हैं वह उसी स्टेशन पर जाएंगे अब दोस्तोन उनको फैसलिटी भी बहुत अच्छी मिलेगे ज़्यादा दूर उनको जाने जोड़रत नहीं है और दोस्तोन अपने ही पोश्टवखिस में नषदी की किसी भी पोश्ट ऊπिस में ऐसा नहीं कि आपका पोश्ट ऊपिस जीजी तो आप इसी पोश्ट ऊपिस में कर निकलवा सकते हो थैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों आज की छोटी अपडेटी आसा करता हो हमारे यात्रियों को काफी यूजफुल लगी होगी इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप सूरत बुए किसना चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं